कि यह गाइस गॉर आफ्टर नून और आज मेरे केट वेंडी प्रूम में इंस्टाल है है वकोस 3.3 लेकिन यह रिगुलर है वकोस नहीं है क्यों नहीं है क्यों कि रिगुलर है वकोस हम लोग जो जानते थे उसमें में जी अपस अलग से फ्लैश करना पड़ता था जी अपस नहीं रहता था लेकिन इस है वकोस 3.3 में पहले से ही जी अपस इंक्लूडड है और चलिए हम लोग देख लेते हैं कि इसके अबाउट शेटिंग्स में जाके कि इसमें डीडियल्स क्या-क्या है तो हम लोग देख सकते हैं यह एक एंड्रूइड 10 बेस ड्रॉम है जिसमें जो जी अपस को एक्स्क्वूडे मतलब पहले जो तो इन दोरह में बेसिक orange क्या होते है जी अब्स देख सकते हैं कि यह जो डायलन यह जो sono Messages यह सारे गुगल के अपने अज रिजिनल होते हैं लेकिन जो फूंट बसक्षों में जिसमें मिण सर सकते हैं जूंग यह burn पर्ट पर्टी होते हैं उन्हें कोई अप्डेट भी नहीं मिल पाता है और वो लेटेस्ट भी नहीं होते तो यह बेसिक डिफरेंस है काफी गूगल का जो इतना मतलब एक एंड्रोइड हो इसमें गूगल जितने प्रकाते तो इसमें गूग जी मेरे इंक्लूड़ राते हैं वह हमेशाहती मेरे गूट में रहते हैं यूगं क्योंकि आपे W अच्छा लग रहा है इसके जी आप सपोर्ट के बाद तो हम देख सकते हैं इसके नेटवर्क्स इंटरेंट में आके नेटवर्क्स इंटरेंट सभी अच्छे से काम करते हैं वोल्टी वीडियो कॉल्स अब्रिटिंग सब कस्टमाइस कितने सारे हम लोग options में कर सकते हैं उतने तो available नहीं है इस ROM में क्यूंकि अभी अभी यह newly है वको इसका ऐसा version आड़े जी आपस को included तो इसमें काफी minimalistic है जितना practically जितना हम लोग को feature use करना है यूस करने में लगता है को इसको उतना ही बस दिया गया है काफी out of the world कोई customization option नहीं दिया गया है जो कि पिछले जो जी एपस को exclude करके जो वेस था उसमें जितने सारे customization हमें मिलते थे उतने नहीं है अभी अंगलम स्टेटस बार में देख ले तो काफी बितल हम नॉर्मली जो क्लॉक लोगो यही सब है network speed and icon style battery percentage एकदम सिंपल जितना हम लोग को basic customization में चाहिए उतना ही दिया गया है यहां पर और तो और अगर हम लोग आजाए इसके next option में जो कि है quick settings quick settings में भी एकदम से में में डिस्प्ले में इन लोगों ने कुछ कस्टमाइज है नहीं छोड़ा सब कुछ यहां पर available है मतलब always on अगर off भी करना है मतलब ऑन नहीं भी रखना चाहिए तो double tap pick up hand way pocket सब कुछ जो option है वो सभी यहां पर provided है यहां पर बात कर लें जेस्चर्स की तो जेस्चर्स पी एकदम प्रॉपर लिडी सब कुछ दिये गया है यहां पर और जो बैटरी सेविंग ऑप्शन है वो भी एकदम प्रॉपर से है animation and mislinis mislinis वह देख लिए तो gaming mode यहां पर है and screenshot type gaming mode में आपर दिया गया है मतलब जो जो फीचर हम लोगो डेली यूजेज में हम लोगों को जरुरत पढ़ता है practically यूज में आता है वो सारी फीचर यहां पर available है लेकिन अभी तक यहां पर नॉर्मली जो कस्टोमाइजेशन रहे जैसे फिंगर्प्रिंट आइकन अनिमेशन वो सब अभी तक भी अवेलेवल नहीं हो पाया है लेकिन जब मैं यह वीडियो शूट कर रहा हो था अभी मुझे पता चला कि इसका एक लिटेस्ट वर्शन भी अभी रिलीज हुआ अभी अभी रिलीज हुआ एक लिटेस्ट इसमें डीस डिमिंग भी अट कर दिया गया है जो इस वर्शन में तो नहीं है लेकिन इस रॉम में सब कुछ same है अभी के latest रॉम की तरह ही और यहां पर हम लोग देख सकते हैं पॉप-प कैमरा भी एकदम अच्छे से working है कोई या सच प्रॉब्लम नहीं है पॉप-प कैमरा को लेकर और बैक कामरा भी एकदम अच्छे से ही working है calling की बात करें तो वो भी एकदम अच्छे से working है और अगर हम लोग बात कर लें हैं आपे sounds की तो sounds भी हम लोग देख सकते हैं कि एकदम अच्छे से working है तो sound भी एकदम अच्छे से working है me sound enhancer भी है आपे available है यहां पर हम लोग बात कर ले सिक्यूरिटी की तो सिंगर प्रिंट एकदम अच्छे से काम करता है कोई यह सच प्रॉब्लम नहीं है एक्यूरेसी रेड भी काफी सही है हम लोग देख सकते हैं ज्यादा टाइम भी नहीं लेता डीसेंटली फास्ट है और अब बात कर लें इसके बात के सारे अप्शन में तो इसमें कुछ भी बग नहीं है मुझे एक सिंगल बग अभी तक नहीं मिला सब कुछ प्रापर्ली वर्किंग है और जहां पर अबाउट फोन्स का तो मैंने शूरू में ही आप सभी के साथ डिसकस कर लिया तो यह था इस राम का ओवरवीव रोम काफी स्मूध है परफॉर्म काफी अच्छा है जैन मैं हैपिली रिकमेंट कर सकता हूँ कि सब आप जिन जिनको एक ऐसा राम चाहिए जो काफी स्टेवल हो परफॉर्मेंस अच्छा हो और कंसिस्टेंट हो तो अब डेफिनिटील इ यहां पे एक्तम प्रापर्डी गूर्किंग है तो अप्रेज के लिए इस इस रॉंप को इंस्टॉल कैसे करें तो इन्स्टॉल के लिए हमें क्या रिजकिना पड़ेगा वालिुमब बटन को और लॉॉग बटन को एग साथ में परस् recovery mode में अपने phone को boot करना पड़ेगा तो यह रहा अभी हमें दो zip file जरूरत पड़ेंगे जो कि हैवक OS का OS का zip file अक्चलि दो नहीं एक ही में sorry में गलती से बोल दिया यह जी आपस इंक्लूदेड वर्जिन है तो बस हमें एक ही फाइल को flash करना पड़ेगा वो है हावक OS 3.3 का जो zip file है अभी हम लोगों क्या करना पड़ेगा पहले हम लोग को wipe कर देना पड़ेगा डैल वी हमें क्या करना पड़ेगा हमें openg apps के जो file है उसे zip file है उसे हम लोग को flash कर देना पड़ेगा तो यह रहा हम लोग का फाइल जो है install होने ही वाला है और यह रहा successful हो चुका है install अभी हम लोग कुछ नहीं करना जिस direct reboot to the system कर देना है तो यह रहा आ चुक है हम लोग का booting logo booting animation start हो चुका है वोगो इसका first boot relatively थोरा से longer time लेता है as compared to the consecutive boot जो हम लोग बाद में करेंगे इसके लेकिन हाँ यह first time थोरा wait करने के बाद ही हम लोग का जो है startup page आ जाता है तो यह रहा हो चुक है हम लोग का start start करने के बाद हमें normally sim select करने पड़ते हैं यह सारे normal basic android formality जो होने है वो से भी हम लोग fill up करने पड़ते हैं और start करने के लिए और एक बार formality पूरे कर देने के बाद हम लोग का यह जो है वो successfully usage के लिए ready हो जाता है तो यही था इस OS का review and installation process अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगाए पसंद आया तो please do like share and subscribe और मिलते हैं आप सभी को ऐसे ही एक interesting content के साथ next video